हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं बच्चों के स्टूडेंट्स के करियर के बारे में, उनकी स्टडीज़ के बारे में और कैसे माँ एक बच्चे के लिए रक्षा कवच का काम कर सकती है। आज हम बात करेंगे उन स्टूडेंट्स के जो परीक्षाओं में अच्छे अंक नहीं आने के कारण या फेल हो जाने के कारण खुद की ज़िंदगी से खेलने की सोचते हैं या उसे ख़त्म कर देते हैं। आज ही मैंने एक वाकया पढ़ा जहां 13 मई को 12 विद्यार्थियों ने मध्य प्रदेश बोर्ड की क्लास 12 की परीक्षा में फेल होने पर एक साथ आत्महत्या कर ली। आखिर क्यों? इसके जिम्मेदार कौन है? हमारा सोशल स्टिग्मा है, हम खुद हैं। हमारी झूठी जो शान होती है वो हमारे समाज में हम अपने बच्चों को स्टेटस सिंबल बनाकर दिखाते हैं लोगों को, और जब हम बोस्ट करते हैं अपने बच्चों के बारे में, ओह मेरा बच्चा तो ऐसे, मेरी बेटी तो ऐसे, मेरा बेटा ऐसे, तो हमारी शक्लें देखने लायक होती है। हम उस समय ये भूल जाते हैं कि सामने वाला जो हमें सुन रहा है वो या उसका बच्चा सुन रहा है, वो कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर हीन भावना का शिकार हो रहा है और हो सकता है वो कल की डेट में कुछ कर बैठे अपनी इस हीन भावना के शिकार होकर के। तो हमारी जो सक्सेस है वो किस काम की? दोस्तों, लोग बड़े-बड़े उपदेश देने लगते हैं, लेकिन आपको मैं बता दूं, ये कागजी एग्ज़ाम ज़िंदगी में आप फेल नहीं हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आप ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम्स आएंगे लाइफ में। ये तो क्लास 10 का या 12 का या जो भी फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम है या ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम है, लेकिन आगे आपको लाइफ में हर पग पे, इवन आप जब इंटरव्यूज़ के लिए जाएंगे तो भी आपको एग्ज़ाम सामना करना पड़ेगा। तब आप क्या करेंगे? हर बार तो आप ज़िंदगी में फेलियर हो हो करके आप अपने आप को ख़त्म करने के बारे में नहीं सोच सकते। आपको स्ट्रांग होना होगा। कई ऐसे बच्चे होते हैं जो चिढ़ाते हैं, वो नासमझ होते हैं। आप उसको अपने अस्तित्व का सवाल ना बनाएं और ख़ुद को मारकर इसका निदान निकालना सही नहीं होता। खासकर माता-पिता को ध्यान रखना चाहिए कि जो बच्चे अगर फेल हो गए हैं, अगर वो अपनी गलती से भी हुए हैं, हो सकता है बर्बादी की उन्होंने मोबाइल पे बैठे थे या घूम फिर रहे थे, पर उनको ये साधन दिया किसने? आपने दिया है। तो कहीं ना कहीं आप इसके ज़िम्मेदार हैं, इसलिए सिर्फ बच्चे को दोष देना उचित नहीं है। उनको अगर जो भी कारण से वो फेल हुए हैं, उनको सबसे पहले प्रोत्साहन आपको देना है कि वो दोबारा उठ करके आगे बढ़ने के बारे में सोचें। उनके सभी क्रियाकलापों पे वो क्या बोलते हैं, किस तरह के प्रोग्राम्स देख रहे हैं, किस तरह के वीडियो गेम्स खेल रहे हैं, यह आपको ध्यान देना चाहिए। और कैसे बच्चे वापस से उठकर खड़े हों, इसके लिए आगे मैं आपको उपाय बताऊंगी। मुझे पता है जब कोई फेल हो जाता है तो इसकी पीड़ा बिल्कुल बहुत अंदर तक छीलने वाली होती है, लेकिन जितना गुणगान अगर हम सफल छात्रों का करते हैं, उतना ही ध्यान हम जो फेलियर्स हैं या असफल बच्चे हैं उनकी मनोदशा को समझने का प्रयास करेंगे और प्रॉपर उपाय करेंगे तो हमारे जीवन में, हमारे आसपास के समाज में ऐसे कांड होंगे ही नहीं।
आज मैं आपको दोनों बेसिक चीज़ें डिस्कस करूंगी। जो हुआ सो हुआ, आपको हताश नहीं होना है। एग्ज़ाम्स को आप ज़िंदगी का एक टेस्ट ना समझें, सिर्फ एक एक्सपीरियंस के रूप में लें और ये समझें कि आप किस वजह से आप क्लियर नहीं कर पाए। अब आपको अगली बार उस चीज़ों पे वर्कआउट करना है और आगे बढ़ना है। अपने पढ़ाई के तरीके में बदलाव लाएं, अगली बार की तैयारी शुरू आपको तुरंत कर देनी चाहिए। अपने सीनियर से बात करनी चाहिए, अपने जो टीचर्स हैं उनसे बात करनी चाहिए, कहाँ क्या कमी रह गई और क्या बदलाव की ज़रूरत है। बात होती है कि जहाँ कुछ बच्चे पढ़ाई में तेज होते हैं, वहीं कई बार ऐसा होता है बच्चे पढ़ाई में कमज़ोर भी होते हैं क्योंकि दिमाग इतना तेज नहीं होता, जिसकी वजह से जो भी याद करते हैं वो भूल जाते हैं। ज़िंदगी का हिस्सा है, हमें इसको एक्सेप्ट करना चाहिए। और आपको मैं बता दूं कि महात्मा गांधी भी हाई स्कूल के एग्ज़ाम में 40% सिर्फ मार्क्स लेकर के आए थे और कितने बड़े लॉयर थे, आप खुद सोच के देखें। और इसी तरह आइंस्टाइन भी, अल्बर्ट आइंस्टाइन जिनको हम बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, वो स्कूली शिक्षा के दौरान कई विषयों में फेल हो गए थे। लेकिन इन दोनों हस्तियों ने जीवन में इतना कुछ कर दिखाया कि कितने जनरेशन बाद भी आज हम उनका नाम ले रहे हैं। लेकिन आप अगर डिप्रेशन लेते हैं, तनाव लेते हैं, तो अब आपको छोड़ देना है, आपको भेज दे तेल लेने के लिए। और छोटे-छोटे ट्रिक मैं बताऊंगी, उसको आपको अपनाना है। कभी-कभी क्या होता है, फेलियर्स क्यों आते हैं? क्योंकि हम गलत सब्जेक्ट्स चुन लेते हैं, स्पेशली टेंथ के बाद। जैसे हमारे देश में एक फैंसी है कि साइंस स्टूडेंट है मतलब इंटेलिजेंट है, और काफ़ी सारे पेरेंट्स बच्चों को फोर्स करके साइंस दिला देते हैं और बच्चे उससे कोप अप नहीं कर पाते। इसलिए अगर ऐसा है तो अपने सब्जेक्ट को चेंज करने में आपको हिचकना नहीं चाहिए। ज़िंदगी हमें खुद को सुधारने का एक मौका देती है, जिस फील्ड में हम अच्छा कर सकते हैं वो मौका देती है, तो हमें ऐसे में अपने सब्जेक्ट को चेंज करके आगे बढ़ना चाहिए। दोस्तों, कितनी परीक्षाएं आएंगी लाइफ में, 70-80 साल की ज़िंदगी होती है और हर शख्स हर जीवन में, पूरे जीवन में सब परीक्षाएं पास नहीं कर पाता। इस बात को आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। फेल होने का मतलब असफल होना नहीं है। ये टैग हम लगा रहे हैं और अब नई शुरुआत तो करनी है, लेकिन साल शुरू होने से पहले थोड़े-थोड़े उपाय भी आपको कर लेने हैं। तो शुरुआत करेंगे हम बादाम से। सबसे पहले रोज रात को सोते वक्त आप 40 डेज़, देखिए कोई भी जो तांत्रिक उपाय होते हैं वो 43 डेज़ करने का नियम होता है, इसलिए 43 डेज़ हम कोई भी उपाय करेंगे। उसके बाद आपको अच्छी लगे तो आप मुझे बताएं, आपको रिपीट करना होगा तो मैं आपको बता दूंगी। आपको क्या करना है, शाम रात को सोते सोने के पहले 5 बादाम, आलमंड्स जिसको हम कहते हैं, वो पानी में भीगने के लिए रखना है। सुबह उठ करके उसका आपको एक पेस्ट तैयार करना है, उसको छील लें और उसको क्रश कर लें आप, और इसमें आपको 2 चम्मच शहद मिलाना है और 1 ग्लास हल्के गर्म दूध में, ज़्यादा गर्म दूध नहीं लेना है, और इसको गर्म दूध में डाल करके आपको विष्णु भगवान या लड्डू गोपाल के सामने रखना है।
वहाँ रखने के बाद आप सात बार ओम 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 ऐसे बोलेंगे, ओम बोलेंगे और उसके बाद आप भगवान को भोग लगा करके वो दूध को आपको पी जाना है। ध्यान रखें, इस दूध को पीने के बाद एक घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है, कुछ नहीं पीना है। आप देखेंगे 43 डेज़ अगर पूरे साल कर सके तो कर लीजिए और नहीं तो कम से कम 43 डेज़ आप इसको करके एक बार लगातार देखिए, बीच में छोड़ना नहीं है, एक आध दिन ड्रॉप हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन छोड़े नहीं और इस उपाय को आप रेगुलर करते रहेंगे, आप देखेंगे पढ़ाई में कितने आप तेज हो जाते हैं। जो बड़े स्टूडेंट्स हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, आई आदि का एग्जाम्स दे रहे हैं, सीए का दे रहे हैं, वो भी इस काम को करें, ये भी बहुत ज़बरदस्त होता है। अगर आपका पढ़ाई में मन ही नहीं लगता, मन बेचैन रहता है, हर समय इधर उधर दिमाग दौड़ता है, तो आपको दूसरा उपाय करना चाहिए। क्या करेंगे, काली मिर्च के पाँच दाने ले लें और काली मिर्च के पाँच दाने ले करके उसमें 25 ग्राम मक्खन और थोड़ी सी मिश्री मिला दें और उसको आपको क्रश करके आपको या फिर ऐसे ही आपको अच्छे से मसल लेना है और लड्डू गोपाल के सामने या विष्णु भगवान के सामने आपको इसको रखना चाहिए। फिर इसी तरह से आपको सात बार बोलना है ओम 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 ओम। ये बोलने के बाद आप इसको अपने प्रसाद की तरह रोग लेंगे और रोज़ाना खाएंगे। ध्यान रखें, इसमें से आपको प्रसाद किसी को शेयर नहीं करना होता है। कोई दूसरा स्टूडेंट भी है अगर आपके घर पे तो वो अलग से इस उपाय को करेंगे। सबका कॉमन एक उपाय नहीं रहना चाहिए। हम देखें हमारे दिमाग की बनावट, आपने देखी होगी अखरोट के जैसा हमारा जो ब्रेन है, ब्रेन का डायग्राम जब बनाते हैं स्कूल में तो कैसा होता है, अखरोट जैसा। इसलिए अगर आप चाहें कि अगर आपकी मेमोरी वीक है तो आपको रोज़ाना 20 ग्राम अखरोट और 10 ग्राम किशमिश ज़रूर खानी चाहिए। ध्यान रखें, अगर गर्मी ज़्यादा है आपके यहाँ पे तो आप 10 ग्राम अखरोट यानी कि 2 4 5 अखरोट आप लेकर के खाएं, उसकी आप थोड़ी सी क्वांटिटी कम कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अपने आप को पढ़ाई में कमज़ोर मानते हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आता है आपके अंदर, तो आपको 43 डेज़ एक दूसरा उपाय बताती हूँ। ध्यान रखें, आपको सभी उपाय को नहीं करना है, कोई भी एक या एक से अधिक आपको उपाय करना है सिर्फ। और वहाँ जा कर के पीपल के पेड़ के पास आपको पाँच मिनट बैठना चाहिए और ओम बृहस्पतये नमः, क्या बोलेंगे, ओम बृहस्पतये नमः, इस मंत्र को बोल करके आपको सात बार कम से कम आपको पानी थोड़ा सा पीपल में चढ़ाना चाहिए। पेड़ के चारों तरफ इसके बाद वहीं पे ओम बृहस्पति नमः पाँच मिनट मेडिटेट कर लें और फिर तीन बार पेड़ का चक्कर काट लें आप पीपल के पेड़ का, और फिर आपको घर आ जाना चाहिए बिना मुड़कर देखे हुए। दोस्तों, ये उपाय बहुत कारगर होता है और शुरुआत करने के लिए 43 डेज़ कम से कम आप लगातार इस उपाय को करें। बीच में अगर छूट जाता है कोई एक दो दिन तो आपको दोबारा से शुरुआत नहीं करनी, जितने दिन आपने कर लिया कर लिया, उसके बाद आप कंटिन्यू कर सकते हैं। जो माएँ मुझे सुन रही है उनको मैं बता देती हूँ, अगर आपके बच्चे की मेमोरी कमज़ोर है और वो हर बात को कुछ समय के बाद में भूल जाते हैं तो सबसे पहले पढ़ाई शुरू करने के पहले बच्चे को सिखाएं कि पेन को अपने माथे से, पेन या पेंसिल जो भी है, छोटी क्लास के बच्चे तो पेंसिल लगा लेंगे, पहले अपने माथे पर स्पर्श करेंगे और फिर हाथ जोड़कर ट्वेंटी वन बार बोलेंगे ओम गुरुवे नमः। क्या बोलेंगे? ओम गुरुवे नमः। इससे बच्चे की स्मरण शक्ति स्ट्रांग होती है और बुद्धि दोनों का विकास होने लगता है। अगर आपका बच्चा सारा साल पढ़ाई करता है, मेहनत करता है, लेकिन जब एग्ज़ाम आता है उसमें सब कुछ भूल जाते हैं, कुछ लिख नहीं पाते, उनके आत्मविश्वास खत्म हो चुका है पूरा, तो सबसे पहले बच्चे को खुद पर भरोसा रखना सिखाएं। और बच्चा भरोसा रखना कब सीखता है? जब एक माँ अपने बच्चे पर भरोसा रखती है। आप अगर बच्चे को रोज़ ताना मारेंगे, तू कुछ नहीं कर सकता, तू कुछ नहीं कर सकता, तू कुछ नहीं कर सकता, तो मे-, मेरी बात को बिलीव कीजिए, वो सच में कुछ नहीं करना शुरू कर देगा। आपको हमेशा बोलना चाहिए वो फेल होके आ रहा है, वो गलत होकर करके आ रहा है, फिर बेटा कोई बात नहीं है, तू बहुत अच्छा है, तू बहुत अच्छा करेगा। आप देखेंगे आज नहीं पाँच साल बाद वो आपकी उम्मीदों पे खरा उतरने की कोशिश करने लगेगा। मेरी बात मान करके देखिए, जो मैं कह रही हूँ वो बहुत ध्यान से समझे मैं क्या कहना चाह रही हूँ। बच्चे हमारे आने वाले भविष्य, हमारे देश के भविष्य हैं, इस विश्व के भविष्य हैं, और एक जनरेशन हम खराब होने से एक नहीं उन, क्योंकि हम उनको जो सिखाएंगे वही वो अपने बच्चों को सिखाएंगे, वैसे ही ट्रीट करेंगे। इसलिए हमें ये जनरेशन स्ट्रॉन्ग करने के लिए पहले हमें अपने बच्चों के साथ अच्छे से ट्रीट करना चाहिए। साथ ही आपको अपने बच्चे को सरस्वती रक्षा कवच पहनाना चाहिए। चिंतामणि कवच भी इसे कहा जाता है और इसके लिए आपको शाम को सात बजे के बाद उत्तरमुखी होकर के एक सफ़ेद आसन पे बैठना चाहिए और एक थाली में केसर और गंगाजल मिला करके उसकी इंक जैसी बना लें, स्याही बना लें और उस पर एक स्वस्तिक चिन्ह आपको बनाना चाहिए। फिर उसके ऊपर आपको एक मोर पंख रखना चाहिए और एक चौमुखा दिया वहाँ पर जला लें। पांच पतासे रखें और फिर गणेश जी और गुरु के मंत्र की पांच पांच माला का जप आपको करना चाहिए। ध्यान रखें जो भी माला का जप होगा वो मोतियों की माला से होगा और इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है 21 दिन तक आपको लगातार चिंतामणि मंत्र का सवा लाख जप करना चाहिए। मोती की माला से जप करें और फिर इस प्रकार से मोरपंख सिद्ध करें। मुझे पता है ये बहुत टफ काम है, लेकिन अगर आपको ध्यान रखना है इस बीच में ये मंत्र जप छूटना नहीं चाहिए। आप अगर पीरियड्स आदि हो जाते हैं तो आपको दोबारा से इस मंत्र की शुरुआत करनी पड़ती है और फिर इस तरह से इस मोर पंख को सिद्ध करके आपको इसे चांदी की ताबीज में डाल करके किसी भी अमावस्या तिथि को एक मंत्र को 21 बार बोलना है और गंगा जल छिड़क कर उस ताबीज को धूप दीप दिखाकर आपको 21 बार ओम नमो सरस्वती मई स्वर्ग लोक बैकुंठ से आई, शिवजी बैठे अंगुठ मरोड़, देवता आया तैतीस करोड़, बुद्धि को रखनी माया को भक्षनी, शिव शक्ति बिन कौन थी।
जीवा ज्वाला सरस्वती हृदय बसे हमेश, भूली वाणी कंठ करावे गौरी पुत्र गणेश। इस प्रकार से 21 बार बोल करके आपको बच्चे के हाथ में राइट हैंड की जो बाजू होती है, दाहिने हाथ के बाजू में या गले में आप किसी काले या रेड कलर के धागे में इसे रक्षा कवच को बांध देना चाहिए। ध्यान रखें, एग्जाम पूरे होने तक बच्चे के गले से इसको उतारना नहीं है। इससे आपके सब बच्चे के सभी प्रकार के ग्रह दोष खत्म होते हैं, उसकी रक्षा होती है और बच्चा थोड़ी सी मेहनत में भी दिन दोगुनी रात चौगुनी उन्नति करने लगता है। अगर बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लगता है, अगर बच्चा मंद बुद्धि है और बुद्धि विकसित नहीं हो रही है उसकी, तो भी आपको ये उपाय करना चाहिए। और अगर आप ये उपाय पूरा खुद से नहीं कर सकते, क्योंकि थोड़ा टफ उपाय है मैं जानती हूँ, तो आपको किसी ब्रह्मचारी पंडित द्वारा ये काम करवाना चाहिए, या आप किसी प्रॉपर ज्योतिष के पास जा कर के या कहीं से भी इस चिंतामणि रक्षा कवच को लेकर बच्चे को धारण करवा सकते हैं। किसी भी अमावस्या तिथि को पहनाएं या फिर शनिवार के दिन पहनाएं, और जैसे मैंने बताया पहनाने के पहले थोड़े गंगा जल से शुद्ध करके 21 बार उस मंत्र को बोलना है, फिर आपको बच्चे को गले में या हाथ में बाजू में धारण करवाना चाहिए। ध्यान रखें, अगर आप बाजार से बनवा रहे हैं तो कंफर्म कर लें कि ये चिंतामणि रक्षा कवच चिंतामणि मंत्र द्वारा सवा लाख जप से सिद्ध किया हुआ हो। अगर आपको कहीं नहीं मिलता तो आपको स्क्रीन पे एक नंबर दे दे रही हूँ, परेशानी में अगर आप हैं तो आप इस नंबर पर पूछ करके इनसे भी ये यंत्र बनवा कर ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आप घर पे खुद से सिद्ध कर रहे हैं तो ध्यान रखें 21 दिन के दौरान आपको पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। पति पत्नी का संग आदि नहीं करना है। अगर पीरियड्स हो जाएं तो दोबारा शुरू करें पूजा को। सात्विकता का जीवन बिताना चाहिए। भोजन में प्याज लहसुन आदि घर में बिल्कुल नहीं बनना चाहिए और धरती पर शयन करना चाहिए। जो पांच पतासे आपने पहले दिन चढ़ाए थे वो आपको लगातार 21 दिन रोज वही पतासे बार-बार उठाने हैं और रख देने हैं पूजा में। और लास्ट दिन जब पूजा पूर्ण हो जाए, जब आप बच्चे को धारण करवाएंगे, उस समय ये पतासे घोल करके पानी में आपको बच्चे को खिला देना चाहिए। किसी भी रूप में आप पिला सकते हैं, नींबू शरबत बना के पिला दें या ऐसे भी बना के पिला दें। इस तरह से आपको करना चाहिए। अगर बच्चा इसको पहनने में आनाकानी करता है तो ये जो सरस्वती चिंतामणि बी-, बीसा रक्षा यंत्र है, इसको आप किसी भी प्रकार से सिद्ध करवाकर आप बच्चे के पढ़ने के स्थान पर पूर्वी दीवार में या बुक्स में या स्टडी टेबल में भी छुपा कर रख सकते हैं। ध्यान रखें, आपको ये साबुत जो यंत्र आएगा इसको बच्चे के कंधे की ऊंचाई से नीचे आपको इसको लगाना चाहिए और इससे बच्चे की एकाग्र शक्ति बढ़ती है, बच्चे का मन पढ़ाई में लगने लगता है। और सबसे अच्छी बात है कि अगर किसी बड़े इंसान की भी कुंडली में राहु दोष आदि होता है तो भी उस व्यक्ति को आप ये सरस्वती रक्षा ताबीज बाजू में या गले में, कमर पे आदि में पहना सकते हैं। इससे कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होती है, तरक्की होती है और धन धान्य में वृद्धि भी होती है।
अगर बिजनेस में नुकसान हो रहा है, बेवजह पैसा खर्च हो रहा है, तो भी इसको दूर करने के लिए, इस परेशानी को दूर करने के लिए आप अपने घर और दुकान की पूरब दिशा में इस यंत्र को रख सकते हैं, या चिंतामणि कवच जो मैंने पहले बताया ताबीज, वो भी आप धारण कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके जीवन में नकारात्मकता खत्म होगी और माँ लक्ष्मी का आगमन सदा बना रहेगा। रोज ट्राई करें, एक हनुमान चालीसा करें, नहीं भी समय मिले तो हनुमान जी को लगाए गए सिंदूर से एक कागज में अपने दुश्मन का नाम लिख लें। ये तब करना है जब आप शत्रुओं से परेशान हो या कोर्ट कचहरी का केस लगा हुआ हो, तब आप इस यंत्र को ले लें और इसको हनुमान जी के सामने रख करके एक कागज पर आपको अपने दुश्मन का नाम लिख लेना है और फिर इसको नदी में कागज को अगले दिन आपको प्रवाहित कर लेना है, या फिर किसी पेड़ के नीचे आप जो दुश्मन के नाम का कागज़ है उसको आप दबा दें और फिर जो यंत्र है उसको काले धागे में आपको दाहिने हाथ की बाजू में, कमर में या गले में धारण कर लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके घर में निगेटिविटी है और तरक्की में बाधाएं आ रही है तो ये चिंतामणि कवच जो तावीज़ है ये आप घर के मुख्य द्वार पर भी सुरक्षा के तौर पे बांध सकते हैं। अगर घर में वास्तु दोष है और परिवार की तरक्की नहीं होती तो भी आपके नए रास्ते इससे खुलने लगते हैं। अगर आपके घर के लोगों को बुरी नज़र लगती है, घर के बच्चे इसीलिए सक्सेसफुल नहीं हो रहे हैं, तो भी आपको ऐसी जगह इस रक्षा कवच को रखना चाहिए जहां लोगों की नज़र आते जाते इस पर पड़ती रहे। यदि पति पत्नी के बीच में तनाव रहता है, आपस में बातचीत नहीं होती, तो बेडरूम के बेड का जो पाया है उस पर भी इस चिंतामणि तावीज को अगर आप बांध कर रख देते हैं या कवच को आप बांध कर रख देते हैं तो ऐसा करने से आपके संबंध बेहतर होने लगते हैं। दोस्तों, अगर लड़के लड़कियों की शादी विवाह में मुसीबतें आती है तो भी आपको इसी मंत्र का जप करके जो मैंने बताया वो जप करके आपको 21 बार बोल करके दाहिने बाजू पर लाल धागे में, शादी के लिए जब करना है तो लाल धागे में ही करना है, इस बात का ध्यान रखें। और इस रक्षा कवच को दाहिने हाथ में लड़कों के और गर्ल्स के बाएं हाथ पर आपको बांध देना चाहिए। छः महीने के अंदर अंदर शादी के योग बन जाते हैं। और दोस्तों, इस कवच को आप अपने बच्चों को धारण करवा करके भविष्य इनका उज्जवल कर सकते हैं। हर तरह की मुसीबतों से बच्चों की रक्षा होती है और साथ ही साथ ये कवच तो होता ही अच्छा है, लेकिन माँ के जो प्यार का कवच होता है वो आपको ज़रूर बना के रखना चाहिए। दुनिया इधर की उधर हो जाए, कुछ भी बोले कि आपका बच्चा बेकार है, फेलियर है, पढ़ता नहीं है, बदमाशी करता है, आपको हमेशा अपने बच्चों का साथ बना कर रखना है और उनको एक गुड इंडिविजुअल की तरह उनका पालन पोषण करना है। आप देखेंगे यही बच्चा बड़ा होकर के सबसे ज़्यादा आपका नाम रोशन करेगा।
तो कर लीजिए उपाय दोस्तों, और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, जो लोग भी आपको लगता है रात दिन बच्चों को लेकर परेशान रहते हैं या उनके बच्चे ज़िद्दी हैं, परेशान करते हैं, समझते नहीं हैं, सुनते नहीं, उन सभी को ये रक्षा कवच के बारे में, चिंतामणि कवच के बारे में ज़रूर बताएं ताकि सभी बच्चों की ज़िंदगियाँ खूबसूरत बन सके। और हाँ, अपने बच्चों पर ध्यान दें, फ़ोन से ज़्यादा अपने बच्चों पर ध्यान देना चाहिए आप सभी को, ताकि बच्चे भी बड़े होकर के इस तरह के इंडिविजुअल्स ना बने कि सारे दिन फ़ोन में बैठे रहें और बुढ़ापे में जब आपको उनकी ज़रूरत हो तो वो आपको फ़ोन पे ही लगे रहें, आपके तरफ ध्यान भी ना दें। इसलिए जैसा चाहते हैं वैसा आप भी करें। कर लीजिए उपाय दोस्तों, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से इसे शेयर ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रह सकें। Love you all friends, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।